मुमताज़ हिंदी फ़िल्मों की एक अभिनेत्री हैं। उन्होंने 1971 में खिलौना में अपने किरदार के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता था। हालाँकि उन्होंने छोटी सहायक भूमिकाओं के साथ शुरुआत की, बाद में उन्होंने तरक्की की और अपने समय के सभी शीर्ष अभिनेताओं के साथ मुख्य भूमिकाओं में काम किया। उन्हें साठ और सत्तर के दशक की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्रियों और नर्तकियों में से एक के रूप में याद किया जाता है। मुमताज़ का जन्म अब्दुल सलीम अस्करी और शदी हबीब आगा के यहाँ हुआ था, जो ईरान से थे। उनके जन्म के ठीक एक साल बाद उनका तलाक हो गया। उनकी छोटी बहन अभिनेता मल्लिका हैं, जिनकी शादी पहलवान और भारतीय अभिनेता रंधावा से हुई थी, जो पहलवान और अभिनेता दारा सिंह के छोटे भाई थे। मुमताज़ का परिवार आर्थिक संकट का सामना कर रहा था, तब मुमताज़ की जूनियर कलाकार के रूप में काम करने के लिए तैयार हो गई और बहुत कम उम्र में ही समूह दृश्य में दिखाई देने लगी। मुमताज़ सोने की चिड़िया उन्नीस सौ अट्ठावन में एक बाल अभिनेत्री के रूप में दिखाई दी। किशोरी के रूप में उन्होंने 1960 के दशक की शुरुआत में वल्लाह क्या बात है स्त्री और सहरा में अतिरिक्त अभिनेत्री के रूप में काम किया। वयस्क के रूप में ए ग्रेड फ़िल्मों में उनकी पहली भूमिका उन्नीस सौ तिरासी की गहरा दाग में थी। इसमें उन्होंने नायक की बहन की भूमिका निभाई थी। मुझे जीने दो जैसी सफल फ़िल्मों में उन्हें छोटी भूमिकाएँ मिली। बाद में उन्होंने 16 एक्शन फ़िल्मों में मुख्य नायिका की भूमिका निभाई, जिसमें Faulad, Veer Bhimsen, Tarzan comes to Delhi, Sikandar Azam, Rustam Hind, Raaka और डाकू मंगल सिंह शामिल हैं। इन सब में पहलवान दारा सिंह के साथ उनकी मुख्य भूमिका में थी और वह स्टंट फ़िल्म नायिका के रूप में जानी जाने लगी। मुमताज़ ने दारा के साथ कुल 16 फ़िल्में की, जिसमें से 10 फ़िल्में हिट साबित हुईं। बॉलीवुड में जब मुमताज़ का आगाज़ हुआ, उस समय अभिनेत्री का मतलब शर्मीली, सौम्य और शांत किरदार वाली महिला होती थी, लेकिन मुमताज़ ने अपनी नटखट अदाओं और चुलबुले अंदाज से अभिनेत्री होने के सारे मायने बदल दिए। वे राज खोसला की ब्लॉकबस्टर दो रास्ते थी, जिसने मुमताज़ को पूर्ण फिल्मी सितारा बना दिया। इसमें राजेश खन्ना ने अभिनय किया था। हालाँकि मुमताज़ की फ़िल्म में छोटी भूमिका थी, फिर भी निर्देशक राज खोसला ने उनके साथ चार गाने फिल्माए। 1969 में राजेश खन्ना के साथ उनकी फ़िल्में दो रास्ते और बंधन वर्ष की शीर्ष कमाई करने वाली फ़िल्म बनी थी। उन्होंने राजेंद्र कुमार की तांगेवाला में प्रमुख नायिका की भूमिका निभाई। शशि कपूर, जिन्होंने पहले सच्चा झूठा 1970 में उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया था, अब वे चाहते थे कि वे चोर मचाए शोर 1974 में उनकी नायिका बने। उन्होंने लोफर और झील के उस पार 1973 जैसी फ़िल्मों में प्रमुख नायिका के रूप में धर्मेंद्र के साथ काम किया। मुमताज़ ने फिरोज़ खान के साथ अक्सर काम किया, जिसमें हिट फ़िल्में मेला, अपराध और नागिन शामिल हैं। राजेश खन्ना के साथ उनकी जोड़ी कुल 10 फ़िल्मों में सबसे सफल रही। उन्होंने अपने परिवार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए फ़िल्म आईना 1977 के बाद फ़िल्मों में काम करना छोड़ दिया। उन्होंने 1990 में आंधियाँ से फिर से वापसी की थी। मुमताज़ ने एक इंटरव्यू में बताया कि कोई एक्ट्रेस उनसे बात नहीं करना चाहती थी। अगर साथ में कोई शूटिंग भी होती थी तो वह मुमताज़ के साथ नहीं बैठती थी, बल्कि उनसे दूर जाकर बैठती थी। इसके पीछे का कारण मुमताज़ ने कभी नहीं बताया। मुमताज़ की दोस्ती इंडस्ट्री में बस वहीदा रहमान के साथ थी और उनका कहना था कि वह दोनों बहुत अच्छी दोस्त हैं। इंडस्ट्री में बहुत से एक्टर भी थे जो मुमताज़ के साथ काम नहीं करना चाहते थे। मुमताज़ ने बताया कि जितेंद्र और उन्हें एक फ़िल्म में साथ में कास्ट किया गया था, पर जितेंद्र को जैसे ही मुमताज़ का नाम पता चला, उन्होंने फ़िल्म करने से मना कर दिया और बाद में उस फ़िल्म में राजेश खन्ना को कास्ट किया गया और वो भी फ़िल्म बहुत बड़ी हिट साबित हुई। मुमताज़ ने 1974 में बिजनेसमैन मयूर माधवानी से शादी की। उनकी दो बेटियाँ हैं, जिनमें से एक नताशा ने 2006 में अभिनेता फिरोज़ खान के बेटे फरदीन खान से शादी की। शम्मी कपूर उससे प्यार करते थे और शादी भी करना चाहते थे, लेकिन मुमताज़ कम उम्र में अपना फिल्मी करियर छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि कपूर नहीं चाहते थे कि पत्नी शादी के बाद उद्योग फ़िल्म में काम करे। मुमताज़ ने अपने 14 साल के छोटे फिल्मी सफ़र में 100 से अधिक फ़िल्मों में काम किया और इसमें एक भी फ़िल्म नहीं है जिसमें उनके प्रदर्शन को बेहतरीन नहीं कहा जा सका। मुमताज़ को 1997 में फिल्मफेयर द्वारा लाइफटाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था।